सभी को नमो नमः। मित्रों, आज संस्कृत व्याकरण के क्रम में हम वाच्य पढ़ रहे हैं। वाच्य के तीन भेद हैं। पहला है कर्तृवाच्यम, दूसरा कर्मवाच्यम, तीसरा भाववाच्यम। अब कर्तृवाच्य की पहचान क्या क्या है वो पहले देखते हैं। कर्तृवाच्य में कर्तरी प्रथमा विभक्ति भवति, अर्थात कर्तरी यानी कर्ता में प्रथमा विभक्ति होती है। कर्ता में कौन सी विभक्ति? प्रथमा विभक्ति होती है। फिर कर्मणि द्वितीय विभक्ति भवति, कर्मणि यानी कर्म में, कर्म में द्वितीय विभक्ति होती है। फिर है क्रियापदम कर्तृपदानुरूपम भवति, क्रिया यानी धातु रूप कर्ता के अनुसार होता है। जो धातु लगती है, क्रिया लगती है, वह कर्ता के अनुसार लगती है, यानी कर्ता जिस वचन और पुरुष में है तो क्रिया भी उसी वचन और पुरुष की लगती है। ये विशेष ध्यान हमें रखना है। इसी प्रकार से कर्मवाच्य में कर्तरी तृतीय विभक्ति भवति, कर्तरी यानी कर्ता में तृतीय यानी तृतीय विभक्ति, भवति यानी होती है। कर्मणि कर्म में प्रथमा विभक्ति ही भवति, कर्म में प्रथमा विभक्ति होती है। यहाँ कर्तृवाच्य में द्वितीय होती है, यहाँ प्रथमा यानी उसका उल्टा यहाँ होता है। यहाँ कर्ता प्रथमा विभक्ति में होता है और यहाँ तृतीय विभक्ति में, यानी करण कारक हो जाता है। फिर क्रियापदम कर्म पदानुरूपम भवति, यानी जो धातु रूप लगता है वह कर्म के अनुसार, कर्म यहाँ कर्तृपद के अनुसार धातु रूप लगता है, लेकिन यहाँ कर्म पद के अनुसार धातु रूप लगता है। यानी कर्म जिस विभक्ति, जिस वचन और पुरुष में है उसी वचन और पुरुष में क्रिया भी लगती है।
भाववाच्यम, भाववाच्य में कर्ता में तृतीय विभक्ति लगती है और इसमें कर्म नहीं होता, इसलिए इसे भाववाच्य कहते हैं। क्रिया प्रथम पुरुष से एक वचने भवति, क्रिया प्रथम पुरुष के एक वचन में होती है। यानी भाववाच्य में जो क्रियाएं प्रयुक्त होगी वो अकर्मक क्रिया प्रयुक्त होती है। अकर्मक क्रियाएं धातुएं जो है वो ये हैं, जैसे भू, अस, स्था, स्वप, स्वप यानी सपने देखना, सिंह, सिंह यानी सोना, हस, क्रीड, धाव, धाव यानी दौड़ना इत्यादि अकर्मक धातुएं सन्ति। ये धातुएं अकर्मक होती है। भाववाच्य में अकर्मक धातुओं का प्रयोग होता है। अब देखते हैं वाच्य परिवर्तन कुछ उदाहरण। कर्तृवाच्य के उदाहरण इधर दिए हुए हैं और यहाँ उन्हीं कर्तृवाच्यों को परिवर्तित करके कर्मवाच्य में लिखा गया है। जैसे पहला उदाहरण है, अशोकः लेखम लिखति। अशोकः लेखम लिखति, ये कर्तृवाच्य का वाक्य है जिसकी पहचान हमने पहले पढ़ी है। जैसे कर्तरी प्रथमा विभक्ति, कर्ता में प्रथमा विभक्ति होती है, यहाँ यह कर्ता है तो इसमें प्रथमा विभक्ति है। कर्मणि द्वितीय विभक्ति, कर्म यहाँ लेखम है तो यहाँ इसमें द्वितीय विभक्ति है लेखम। लेख है लेखौ लेखः, लेखम लेखौ लेखान, तो लेखम द्वितीय विभक्ति का एक वचन है। और लिखती कर्तृपदानुरूपम भवति, अशोक एक वचन प्रथम पुरुष में है तो लिखती भी एक वचन और प्रथम पुरुष में है, तो ये कर्तृवाच्य का सेंटेंस है, वाक्य है। इस वाक्य को कर्म वाच्य में परिवर्तित कैसे करते हैं, ये यहाँ लिखा है अशोकेन, यानी जो हमने पहले पढ़ा था कि कर्तरी तृतीय विभक्ति होती, यानी जो कर्म वाच्य में ये सॉरी कर्तृवाच्य में जो प्रथमा विभक्ति में शब्द है जो कर्ता है उस कर्ता को तृतीय विभक्ति में परिवर्तित करना है, तो यहाँ अशोकेन तृतीय विभक्ति में परिवर्तित कर दिया है। फिर लेखम, यहाँ लेखम दिया हुआ है, इस लेखम को प्रथमा विभक्ति में परिवर्तित करना है, तो प्रथमा विभक्ति लेख है यहाँ कर दिया है। इसके बाद जो क्रिया है वो कर्म पदानुरूपम होती, कर्म पद के अनुसार क्रिया लगती है। तो लेख है लिख्यते। यहाँ विशेष ध्यान देने योग्य बात यही है कि इसमें जो क्रिया लगेगी वो आत्मनेपद में परिवर्तित होकर के कर्म के अनुसार लगती है। और ये क्रिया बनाने की जो सामान्यतः है, हम विधि जो काम में लेते हैं वो यही लेते हैं कि मूल धातु जो है उस मूल धातु में ये ते एक वचन में जोड़ देते हैं और ये ते द्विवचन में और यंते बहुवचन में जोड़ देते हैं। यानी जब कर्म एक वचन है तो यते जोड़ देते हैं, ये देखो ये यते। और कर्म मान लीजिए कि द्विवचन में आए तो ये ते ये जोड़ना है। फिर मान लीजिए कि बहुवचन में कर्म आता है तो यंते, यहाँ इसका प्रयोग हम करते हैं। तो अशोकेन लेखः लिख्यते, ये हमें परिवर्तित कर्मवाच्य बनाते समय करना है, ये परिवर्तन करना होता है। इसी प्रकार से दूसरा उदाहरण देखते हैं, महिला जलम आनयन्ति। तो महिला का बहुवचन हम बनाते हैं और इसकी विभक्ति चेंज करते हैं, परिवर्तित करते हैं, क्योंकि यहाँ प्रथमा विभक्ति में है तो यहाँ हमें तृतीय विभक्ति में परिवर्तित करना है। तो महिला का तृतीय विभक्ति में वही वचन और वही पुरुष वही वचन रखना है। तो यहाँ महिला भी, महिला भी यहाँ कर दिया हमने तृतीय विभक्ति करते ही। फिर जलम यहाँ द्वितीय विभक्ति में है, इसका प्रथमा विभक्ति में भी जलम ही रूप बनता है, इसलिए जलम का जलम लिख दिया। आनयंती, यहाँ आनयंती जो है वो महिला जो बहुवचन है इसके अनुसार लगी हुई थी ये क्रिया रूप, परंतु यहाँ ये क्रिया रूप जलम के अनुसार लगेगी। तो आनीयते, ये नी धातु के साथ में हम यते जोड़ दिया और आ उपसर्ग पहले से लगा हुआ है तो आनीयते रूप यहाँ बनता है। तो ये पूरा वाक्य बन गया, महिला भी जलम आनीयते। इसी प्रकार से तीसरा उदाहरण है, मित्रम संयोगम ददाति। तो मित्र का तृतीय विभक्ति एक वचन में मित्रेण, संयोगम का सहयोग है, प्रथमा विभक्ति कर दिया, यहाँ द्वितीय था तो इसमें प्रथमा करना है। ददाति दा धातु है तो दा धातु में दा धातु को दिए ते रूप बनता है। ये हमें विशेष यह ध्यान रखना है कि जो आकारांत धातु रूप है वो ई से बनते हैं, जैसे दा है तो दिए थे, पा है तो पिए थे, इस तरह से रूप इसके बनते हैं। इसी प्रकार से चौथा उदाहरण है लता राष्ट्रगीतम गायती। तो लता प्रथमा का एक वचन है तो इसका तृतीया का एक वचन करना है तो लतया। राष्ट्रगीतम प्रथमा विभक्ति में भी यही है और द्वितीय विभक्ति में भी यही होता है, तो इसको ऐसा कैसा लिख दिया। फिर गायती गई धातु है तो यहाँ गीयते रूप बनता है, तो लतया राष्ट्रगीतम गीयते, इस तरह से इसको कर्मवाच्य में परिवर्तित करते हैं। पांचवा उदाहरण है श्रमिकाः वेतनम लभन्ते। तो यहाँ श्रमिकाः बहुवचन है प्रथमा का, तो इसको तृतीया का बहुवचन हमने किया तो श्रमिक ही। वेतनम नपुंसकलिंग शब्द है तो यह प्रथमा द्वितीय में समान होता है, तो वेतनम का वेतनम लिख दिया और लभ धातु में यते जोड़ा तो लभ्यते बना, तो श्रमिक ही वेतनम लभ्यते, ये रूप, ये वाक्य बनता है। इसके अलावा कुछ धातुओं को मैंने यहाँ छोटे छोटे अक्षरों में लिखा है, ध्यान से देखिए। कथ धातु रूप है, इसका कर्मवाच्य और भाववाच्य में कैसे लिखते हैं वो प्रयोग होगा इसका कथ्यते। ये एक वचन लिखा है मैंने, द्विवचन बनेगा तो ये ते एक ही मात्रा लग करके कथ्यते, फिर बहुवचन बनाएंगे तो कथ्यन्ते रूप बनता है। तो ये पर्याप्त है, इसे हमने देख लिया, तो ये दोनों शेष रूप हम आराम से बना लेते हैं। फिर गम गच्छ धातु जो होती है उसका गम्यते, दृश्य धातु दृश्यते, क्रिया यानी करना क्रियते, दा यानी देना दीयते, पूज यानी पूजना पूज्यते, रच यानी रचना करना निर्माण करना रच्यते, श्रु श्रु यानी सुनना श्रूयते, खाद मतलब खाना खाद्यते, भुज यानी भोजन करना भुज्यते, रुद यानी रोना रुद्यते, धृ यानी धारण करना धार्यते, पा यानी पीना पिब धातु है पीयते, हंस यानी हंसना हस्यते।
आइए कर्तृवाच्य को हम भाववाच्य में परिवर्तित करें। ये कुछ उदाहरण दिए हैं। अश्व है धावती, ये कर्तृवाच्य है। इसमें तृतीय विभक्ति में हमें परिवर्तित करना है अश्व को, जो कि प्रथमा विभक्ति में है। एक बार फिर से देख लेते हैं कि भाववाच्य में परिवर्तित करने के क्या क्या नियम है। कर्तृवाच्य में कर्ता में तृतीय विभक्ति होती है, यानी कर्म कर्तृवाच्य में जो कर्ता है उसमें प्रथमा विभक्ति जो है उसे हमें तृतीय विभक्ति में परिवर्तित करना है। यानी इन दोनों में हमें एक बात समान लगी कि कर्ता को हमें तृतीय विभक्ति में परिवर्तित करना है, चाहे हम कर्मवाच्य बना रहे हों चाहे हम भाववाच्य बना रहे हों। और भाववाच्य में कर्म नहीं होता और क्रिया केवल प्रथम पुरुष का एक वचन होगी। ये बात हमने स्पष्ट कर ली है। तो यानी जो धातु रूप है वो एक वचन होगी, ये ठीक है। और जो प्रथम प्रथमा विभक्ति का जो रूप है उसे हमें तृतीय विभक्ति में परिवर्तित करना है। तो अश्व है को अश्वेन कर दिया, धाव धातु में येते जोड़ा तो धाव्यते। कन्या हसंती, तो कन्या बहुवचन में तो कन्या भी हस्यते। बालकः क्रीडति तो बालकेन क्रीड्यते। शिशुः स्वपीति, शिशुना सुप्यते। फिर छात्राः तिष्ठन्ति तो छात्रैः स्थीयते। स्था धातु है तिष्ठ में तो स्थीयते रूप बनता है। कुछ अभ्यास है, इन्हें भी हल करते हैं। अध्यापकाः शिष्यान् परीक्षन्ते, ये कर्तृवाच्य का वाक्य है। इसे परिवर्तित करके यहाँ लिखा है कि इन दोनों विकल्पों में से कौन सा विकल्प सही है वो हमें खाली स्थान में लिखना है। तो अध्यापक ही शिष्याः और परीक्षन्ते आएगा कि परीक्षते आएगा, तो क्योंकि ये तृतीय विभक्ति में परिवर्तित है तो कर्मवाच्य का वाक्य हो गया। कर्मवाच्य में जो क्रिया लगती है वह कर्म के अनुसार लगती है, तो यहाँ शिष्याः बहुवचन है तो क्रिया भी बहुवचन की ही लगेगी, तो ये परीक्षन्ते यहाँ पर सही है, परीक्षन्ते यहाँ आ जाएगा। फिर क्रोध है ज्ञानम नाशयति, तो क्रोधेन ज्ञानम ज्ञानम एक वचन है तो नाश्यते यह सही है यहाँ। फिर तमः चंद्रः तमः हन्ति, तो खालिस्तान तमः हन्यते, तो यहाँ चंद्र है कर्तृवाच्य में है तो इसको कर्मवाच्य में परिवर्तित किया तो तृतीय विभक्ति लग जाती है, तो चंद्रेण रूप बनता है, तो यहाँ चंद्रेण सही है, यहाँ लिख देंगे। छात्रः पाठम अभ्यस्यति, यहाँ छात्रेण पाठ है, प्रथमा का एक वचन हो गया तो क्रिया भी प्रथमा की, प्रथम पुरुष की एक वचन अभ्यस्यते ये आएगी। अहम पितरौ वंदे, अहम को तृतीय विभक्ति में परिवर्तित किया तो मया, अहम आवाम वयम, माम आवाम अस्मान, मया आवाभ्याम अस्माभि, तो मया तृतीया का एक वचन हो गया। पितरौ ये प्रथमा और द्वितीय में दोनों में समान होता है। फिर वंदे, वंदे धातु, वंद धातु में यते जोड़ा तो वंदेते, यहाँ चूंकि पितरौ द्विवचन है तो जो क्रिया लगेगी वो द्विवचन की ही लगेगी, तो वंदेते यहाँ यह सही है, वंदेते। धन्यवाद।